ये बात हम सब जानते हैं के मशली पानी के बिना जिंदा नहीं रह सकती क्योंकि मशली पानी के अंदर सांस लेने के लिए गिल्स का इस्थिमाल करती है अगर आप मशली को पानी से बाहर निकाल दोगे तो वो सांस नहीं ले पाएगी इसके चलते उसकी मौत हो जाएगी लेकिन मैं आपको बोलू कि इस दुनिया में एक ऐसी भी मशली मौजूद है जो पानी में भी सांस ले सकती है और जमीन पर भी सांस ले सकती है तो शायद आपको मेरी इस बात पर यकीन नहीं होगा और इस मशली का नाम है लंग फिश ये मशली अफरीका में देखने के लिए मिलती है इसकी खास बात ये है कि इस मशली के अंदर इंसानों की तरह लंग्स यानि के फेपड़े होते हैं ये मशली वैसे तो पानी में रहती है लेकिन अगर वहाँ पर सूखा पढ़ जाता है तो ये मशली जमीन में एक कैपसूल के जैसा गड़ा बनाकर उसके अंदर खुद को दफन कर लेती है ये मशली ऐसा तब तक करती है जब तक वहाँ पर दुबारा से पानी नहीं आ जाता जिसके चलते हैं ये पानी के अंदर और जमीन के उपर दोनों जगा साथ